नमस्कार दोस्तों, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की तैयारी के क्रम में आज जो वीडियो लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ वह जीवन कौशल प्रबंधन एवं अभिवृत्ति से संबंधित है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि परीक्षा जो कि 12 मार्च को होने वाली थी, अब फिलहाल स्थगित है और नई तिथि की कोई सूचना अभी प्राप्त नहीं है। तो ऐसे समय में आप क्या करें कि तैयारी को बिल्कुल बंद न करें, बल्कि उसे थोड़ा धीमा करके जारी रख सकते हैं। इससे होगा कि आपकी जो पुरानी मेहनत होगी वह धीमा या धुंधली नहीं पड़ेगी, अर्थात तो भूलेगी नहीं। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। और ये जो कि महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज के अंतर्गत है, जो कि आपके अभ्यास को बेहतर बनाने के लिए है और जांचने पर रखने के लिए कि अभ्यास आपका कैसा चल रहा है। तो इसमें कापी पेन लेके आप बैठ जाते हैं और जो प्रश्न स्क्रीन पे आते हैं उनका जवाब देते हैं और फिर हमारे उत्तर से उसका मिलान करते हैं और देखते हैं कि सही है कि नहीं। अगर नहीं है तो फिर उसका सही उत्तर भी आपको ज्ञात हो जाता है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न, किसी कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित बनाने की प्रक्रिया को प्रेरणा कहते हैं। यह परिभाषा किसने दी है? प्रश्न एक बार फिर से देख लें। किसी कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित बनाने की प्रक्रिया को प्रेरणा कहते हैं। यह परिभाषा किसने दी है? इसका उत्तर दें। इसका उत्तर है गुड, यानी गुड ने यह परिभाषा दी है। अगला प्रश्न, एनसीईआरटी की पुस्तक document of social, moral and spiritual values in education में कुल कितने मूल्यों की चर्चा की गई है? फिर से देखें प्रश्न, एनसीईआरटी की पुस्तक document of social, moral and spiritual values in education में कुल कितने मूल्यों की चर्चा की गई है? इसका उत्तर है तिरासी, यानी एटी थ्री। जो ये तिरासी मूल्य है वो नैतिक, सामाजिक एवं आध्यात्मिक मूल्य से संबंधित हैं। अगला प्रश्न, मेधावी बच्चों को पुरस्कार देना, बच्चों को समय से आने को बोलना, खेल का आयोजन करना, अभ्यास कार्य का निरीक्षण करना आदि कार्यों में से कौन सा कार्य एक अध्यापक का सुविधा प्रदाता की भूमिका वाला कार्य है? फिर से एक बार देख लें प्रश्न, मेधावी बच्चों को पुरस्कार देना, बच्चों को समय से आने को बोलना, खेल का आयोजन कराना, अभ्यास कार्य का निरीक्षण करना। इन कार्यों में से कौन सा कार्य एक अध्यापक का सुविधा प्रदाता की भूमिका वाला कार्य है? दोस्तों, इसका उत्तर होगा मेधावी बच्चों को पुरस्कार देना। यह जो कार्य है वो बच्चे के सीखने में मदद करने वाला है, यानी कि उसका जो परिस्थिति है, बच्चे के सीखने की परिस्थिति, उसको ऐसा बनाना कि सीखने की कार्य और तेज हो जाए और सीखने में आसानी बने हो। तो ये जो भूमिका है वो सुविधा प्रदाता की भूमिका वाला है। सुविधा प्रदाता जो कि अध्यापक के सीखने में वो सारी परिस्थिति निर्मित करता है, जिससे कि सीखने की क्रिया और बढ़ जाए। अगला प्रश्न देखें। एक शिक्षक तभी शिक्षण कर सकता है जब वह स्वयं अध्ययनशील रहता है। एक जलता हुआ दीपक ही दूसरे दीपक को प्रज्वलित कर सकता है। यह कथन किसका है? फिर से देख लें एक बार। एक शिक्षक वास्तव में तभी शिक्षण कर सकता है जब वह स्वयं अध्ययनशील रहता है। एक जलता हुआ दीपक ही दूसरे दीपक को प्रज्वलित कर सकता है। यह कथन किसका है? इसका उत्तर दें। यह कथन रविंद्रनाथ टैगोर का है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी के अनुसार जूनियर बेसिक स्कूल का तात्पर्य किस कक्षा से किस कक्षा तक के शिक्षा से है? इसका उत्तर दें। जूनियर बेसिक स्कूल, इसका उत्तर है कक्षा एक से पाँच तक। जूनियर बेसिक स्कूल एक से पाँच तक के लिए है और छः से आठ तक सीनियर बेसिक स्कूल है। अगला प्रश्न, मूल्य किसी सामाजिक व्यवस्था में कई अनुस्थापनों में से किसी एक अनुस्थापन को चुनने का एक मानक है। यह परिभाषा किसकी है? फिर से देख लें। मूल्य किसी सामाजिक व्यवस्था में कई अनुस्थापनों में से किसी एक अनुस्थापन को चुनने का एक मानक है। यह परिभाषा किसकी है? यह उत्तर इसका होगा पार्सन्स। यह पर पार्सन्स की परिभाषा है। अगला प्रश्न, प्रेरणा के दो अशाब्दिक तरीके बताएँ। इसका उत्तर बताएँ। इसका उत्तर है दंड पुरस्कार, दंड और पुरस्कार। अगला प्रश्न, मुख्यतः पुनर्बलन कितने प्रकार के होते हैं? इसका उत्तर है दो। अगला प्रश्न, कृत्रिम प्रेरणा के दो उदाहरण दीजिए।
इसका उत्तर है दंड एवं पुरस्कार। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई में कुल कितने सदस्य होते हैं? यानी एनसीटी में कुल कितने सदस्य होते हैं? इसका उत्तर है तिरालीस, यानी फोर्टी थ्री। अगला प्रश्न, ईमानदारी, त्याग, व्यवसाय के प्रति निष्ठा, स्वतंत्रता आदि में से कौन सा वैश्विक मूल्य से संबंधित है? ईमानदारी, त्याग, व्यवसाय के प्रति निष्ठा, स्वतंत्रता, ये जो मूल्य है इसमें से कौन सा मूल्य वैश्विक मूल्य से संबंधित है? इसका उत्तर है स्वतंत्रता। अगला प्रश्न, एक अध्यापक सुगमकर्ता की भूमिका में है, यहाँ सुगमकर्ता का क्या अभिप्राय है? इसका उत्तर दें। इसका उत्तर है बच्चे के सीखने में सहायक परिस्थितियाँ निर्मित करने वाला। बच्चे के सीखने में सहायक परिस्थितियाँ निर्मित करने वाला। अगला प्रश्न, किसने शिक्षकों को राष्ट्र की संस्कृति के चतुर्माली कहा है? इसका उत्तर है अरविंद घोष ने। फिर से देख लें, किसने शिक्षकों को राष्ट्र की संस्कृति के चतुर्माली कहा है? अरविंद घोष इसका उत्तर है। अगला प्रश्न, किस प्रसिद्ध विद्वान ने विद्यालय में मूल्यों के विकास के दो प्रमुख आधार, शिक्षकों द्वारा आदर्श प्रस्तुतिकरण और विद्यालय का समरसतापूर्ण, सौहार्दपूर्ण व स्वस्थ पर्यावरण माना है? फिर से देख लें एक बार, किस प्रसिद्ध विद्वान ने विद्यालय में मूल्यों के विकास के दो प्रमुख आधार, शिक्षकों द्वारा आदर्श प्रस्तुतिकरण और विद्यालय का समरसतापूर्ण, सौहार्दपूर्ण व स्वस्थ पर्यावरण माना है? इसका उत्तर दें। इसका उत्तर होगा रॉबिन मैरो। रॉबिन मैरो ने यह माना है इसका ऐसा। अगला प्रश्न, दंड एक उद्दीपन के समान है जिससे व्यक्ति बचने का प्रयास करता है या उससे दूर भागना चाहता है, यह कथन किसका है? दंड एक उद्दीपन के समान है जिससे व्यक्ति बचने का प्रयास करता है या उससे दूर भागना चाहता है, यह कथन किसका है? इसका जवाब दें। इसका उत्तर है सोलोमन। सोलोमन का एक कथन है। अगला प्रश्न, थार्नडाइक के अनुसार भौतिक पुरस्कार और मौखिक पुरस्कार में से कौन अधिक लाभदायक है? इसका उत्तर बताएँ। उत्तर है भौतिक पुरस्कार।
अगला प्रश्न, अभिप्रेरणा से संबंधित आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत किसने दिया? यह काफी महत्वपूर्ण सिद्धांत है जो जो कि मैस्लो द्वारा दिया गया है। अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा बाल अधिकारों की घोषणा कब की गई? संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा बाल अधिकारों की घोषणा कब की गई? इसका उत्तर है 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी, यानी 1989। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों का खान या कारखानों में नियोजन निषेध है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों का खान या कारखानों में नियोजन निषेध है? इसका उत्तर दें। इसका उत्तर है अनुच्छेद 24। अगला प्रश्न, वर्तमान में यूनेस्को के महानिदेशक कौन है? वर्तमान में यूनेस्को के महानिदेशक कौन है? इसका उत्तर है आद्रे अजोले। ये फ्रांस की सांस्कृतिक मंत्री थी जो कि इस समय महानिदेशक हैं यूनेस्को की। तो दोस्तों, ये आज की सीरीज रही है। हम उम्मीद करेंगे कि आप इससे अपनी तैयारी को और बेहतर बनाने में मदद मिलेगी इससे आपकी, आपको। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियो से आप जुड़े रह सकें। तो दोस्तों, साथ देने के लिए धन्यवाद और अगले वीडियो तक नमस्कार।